हेलो गाईज कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका मेरे चैनल अनपुर्णार सोई में आज हम बनाने जा रहे हैं दही फुलकी जो खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं जिसके लिए एक बड़ा बाउल लेंगे उसके अंदर डाल देंगे हम देड़ कप बेसन बेसन को आप अच्छे से चान लें और अब हम इसके अंदर कुछ मसाले डालेंगे तो सबसे पहले डालेंगे आधी चमच हम अजवैन हाथ से करश करके डालेंगे फिर डालेंगे एक चमच लसन अद्रक और हरी मिर्जी का पेस्ट अगर आप लसन नहीं खाते हैं तो आप ना डालें दो पिंच के करीब हींग डाल देंगे इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और थोड़ी सी हलदी डाल देंगे कलर के अदि नुसार लार मिचिका पाउडर डाल देंगे अधी चमच मसाले आप अपने हिसाब से कम जादा रख सकते हैं जो मसाला पसंद ना हो उसे हटा दे और आप अपनी मन पसंद के भी मसाले इसके अंदर डाल सकते हैं और अच्छे से हम मिक्स करते हुए इसे का ग्होल बन बना लेना है और अब हम करेंगे विस्कर का यूज़ क्योंकि चम्मत से हो नी रहा है तो विस्कर की सहायता से हम इसका एक स्मूद सा बेटर बना कर त्यार करेंगे बेटर ना तो जादा गाड़ा होना चाहिए और नहीं जादा पतला तो देखे बिना बैकिंग पौडर बिना बैकिंग सोड़े के भी आप ये फुलकी बना सकते हैं तो देखे बेटर त्यार हो गया है तेल मैंने गरम करना रग दिया था तेल अच्छे से गरम हो गया है अब हम गैस का फ्लेम कर देंगे मीडियम और इसके अंदर हम थोड़ा सा बैटर डाल कर दिखेंगे कि फुलकी हमारी बनने के लिए त्यार है या नहीं तो देखे तेल जो है अच्छे से गरम हो गया है और अब हम छोटी छोटी फ्लेम बना कर त्यार करेंगे गैस का फ्लेम रखेंगे मीडियम ताकि फुलकी जो है अंदर तक अच्छे से सिख जाए बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड आप एक बार जरूर ट्राए करें फ्रेंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीस मेरे वीडियो को लाइक शेड जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें पास में घंटी का बटन है उसे जरूर दबा दे ताकि वीडियो का नोटिफकेशन आपको सबसे पहले मिले आप मेरा वीडियो कहां से देख रहे हैं ये कमेंट करके भी जरूर बताएं और रेसिपी ट्राए करते हैं तो कमेंट करके जरूर बताईएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी तो फुलकी को उलट पलट करते हुए हमें सेक लेना है तो देखे जब फुलकी अच्छे से फ्राय हो जाए तब हम इनको निकाल लेंगी और सारी फुलकी हमें इसी तरह बना कर त्यार कर लेनी है तो देखे सबी फुल गुना पानी डाल देंगे जादा गरम नहीं लेना है हलका गुन गुना लेना है और इसके अंदर सारी फुलकी डाल देंगे ताकि हमारी फुलकी जो है और भी सॉफ्ट हो जाए और अब हम दही लेंगे मैंने एक बड़ा कटोरा दही लिया उसे हम अच्छे से फैंट लें है हमें दही को और दही हमें ज़्यादा गाड़ा नहीं रखना है नहीं तो फुलकी के अंदर जाएगा नहीं बहुत ही टेस्टी फुलकी बनती है यह बरतन थोड़ा छोटा लग रहा है हम दूसरे बाउल के अंदर दही को ट्रांसफर कर लेंगी और अब हम इसके अंदर थो पानी डाल लिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप देख सकते हैं दहीं जो है इस तरह का होना चाहिए अभी वी दहीं मुझे थोड़ा सा गाड़ा लग रहा है तो मैं थोड़ा सा पानी ओर डाल दिया है थोड़ा सा मसाला डाल देंगे चाट मसाला डाल देंगे मसाले आप अपने हिसाब से कम जादा रख सकते हैं काला नमक डाल देंगे और लाल मिर्ची का पाउडर डाल देंगे और यहां पे आप जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं मेर लाल प्याज लिया है बारी कटा हुआ और थोड़ा सा मैंने हरा धनिया लिया इन सब को डाल कर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसके अंदर डाल देंगे फुलकी तो हातों से थोड़ा सा इनका पानी निचोड़ ले तो देखे जितनी खानी है उतनी आप बना कर रख सकते हैं वैसे आप इनको स्टोर करके भी रख सकते हैं अच्छे से मिक्स कर देंगे 15-20 मिनट तक फुलकी को इसी तरह दही में पड़े रहने दे और फिर आप इने ठंडा ठंडा काया आप फ्रीज में भी रख सकते हैं